So hello friends, welcome my YouTube channel Fokat ki jankari. So friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे packing business idea के बारे में, जिसमें कि फ्रेंड्स आपको मात्र 100 रुपये प्रति किलो के हिसाब से प्रोडक्ट को खरीद करके लाना है और इसे बहुत ही इजीली आप पैक करके मार्केट में तीन सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से आप होलसेल में बेच सकते हो। अगर फुटकर में आप इसे बेचते हो तो आप इसे रिटेल में पाँच सौ रुपये प्रति केजी के हिसाब से बेच सकते हो। सौ रुपये का प्रोडक्ट मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि फ्रेंड्स यहाँ पर पाँच सौ रुपये में रिटेल में बिकेगा। अगर इसे होलसेल में बेचते हो तो यही सौ रुपये का प्रोडक्ट तीन सौ रुपये प्रति केजी के हिसाब से बेचना है। सो देखिए फ्रेंड्स, आप ये business सुनेंगे ना तो आपके दिमाग में बस एक ही बात आएगा कि ये तो business बहुत से लोग कर रहे हैं, इस business को करके कितना ज़्यादा कोई फायदा कमाएगा। बट यकीन मानिए, मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ ना, अगर आप इस ट्रिक की सहायता से जो है कि आप अपना business करते हो तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप महीने के कम से कम अगर कमाएंगे ना तो पचास हजार रुपये से कम नहीं कमाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग पहले वीडियो को सुन लीजिए, समझ लीजिए, इस ट्रिक को देख लीजिए। आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपको ये ट्रिक बहुत ही अच्छा और बहुत ही पसंद आएगा। और आप अगर इस business को करते हो तो इसमें बहुत कम पूंजी लगा करके, बहुत कम पूंजी लगा करके महीने के बहुत ही इजीली पचासनों हजार रुपए की कमाई कर सकते हो। सो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि एक कौन सा प्रोडक्ट है, इस business को शुरू करने में कितना रुपया इन्वेस्टमेंट मतलब कितना पूंजी लगेगा, इस प्रोडक्ट को कहां से खरीदना है, प्रोडक्ट को कैसे सेल करना है, कैसे पैक करना है, सारा कुछ ए टू जेड इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। सो फ्रेंड्स, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा। सो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं कि इस business को शुरू करने में कितना रुपया आपके पास इन्वेस्टमेंट होना चाहिए कि आप इस business को शुरू कर पाओगे। सो देखिए फ्रेंड्स, कोई भी business शुरू करने से पहले सभी लोगों के माइंड में एक ही क्वेश्चन होता है कि इस business को शुरू करने के बाद इसमें कितना रुपया बेनिफिट यानी मार्जिन यानी फायदा कितना होगा। सो आज के इस वीडियो में सबसे पहले क्लियर कर लेता हूं कि ये प्रोडक्ट जो है ना मात्र सौ रुपया प्रति केजी के हिसाब से आप यानी सौ रुपया किलो खरीदना है और मार्केट में होलसेल में आपको तीन सौ रुपये में बेचना है। एक किलो बेचने पर दो सौ रुपये का यहाँ पर आपको फायदा यानी बेनिफिट होने वाला है। इस business को शुरू करने के लिए मात्र आपके पास पांच हजार रुपये है तो बहुत ही इजीली आप इस business को घर से स्टार्ट कर सकते हो। बहुत से लोगों के पास दस बीस हजार रुपये होते भी है बट उनके माइंड में कोई भी ऐसा business idea ही नहीं आता है। Business तो बहुत सारा आता है बट वे लोग प्रॉपर रूप से जो है कि यहाँ पर क्लियर ही नहीं कर पाते हैं कि मैं कौन सा business करूं। मेरे पास बीस हज़ार रुपये है तो मैं बीस हज़ार रुपये में कौन सा ऐसा business करूं जिससे कि बीस हज़ार का दुगना चालीस हज़ार रुपये मैं महीना कमाऊं। बट ऐसा आइडिया किसी के माइंड में आता ही नहीं है। आता भी है तो वे लोग जो है कि अच्छा से business करने का कोई तरीका नहीं उन्हें मालूम होता है और वे लोग करते क्या आगा बीस हज़ार लगा करके पूरा एकदम डुबा देते हैं, वो भी घाटा चला जाता है, एक भी रुपया का उसमें मार्जिन नहीं मिल पाता है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास साइकिल है या फिर बाइक है तो आप बहुत ही इजिली आप इस business को स्टार्ट कर सकते हो और आप अपने मार्केट में ले जाकर के अपना प्रोडक्ट का खुद जो है कि सेलिंग कर सकते हो, ठीक ना फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, जब भी आप इस business को करने के लिए स्टार्ट करोगे या फिर आप सोचोगे तो आपके माइंड में बस यही एक विचार आएगा कि ये business तो बहुत सारे लोग कर रहे हैं तो मैं कैसे करके इसमें सक्सेस पा सकता हूँ। फ्रेंड्स, आप यकीन मानिए, जब तक आप कोई business स्टार्ट नहीं करोगे तब तक आपको इसमें कोई भी फायदा, मुनाफा, घाटा, नुकसान कुछ भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। जब तक आपको कुछ प्रॉफिट या कुछ लॉस नहीं होगा तब तक आप किसी भी business को अच्छे से समझ नहीं पाओगे। इसलिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप कोई भी एक business स्टार्ट करिए, जब उसमें आपको कुछ प्रॉफिट या कुछ लॉस होगा तभी आपको वहाँ पर कुछ समझ में आएगा, ठीक ना। ये थोड़ी है कि आप दिमाग में बस यही बैठा लीजिए कि मैं कौन सा business करूँ जिससे ज़्यादा प्रॉफिट हो, मतलब हमेशा सब लोग सोचते रहते हैं बट कोई business स्टार्ट नहीं कर पाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने लेकर के आया ऐसा business idea जिसमें कि आपको करना क्या है कि 100 रुपये प्रति केजी के हिसाब से तंबाकू आपको खरीदना है, ठीक ना। आप लोग ये मत सोचिए कि तंबाकू बेच करके कोई कैसे इतना ज़्यादा पैसे कमा सकता है। फ्रेंड्स आप यकीन मानिए आजकल सबसे ज़्यादा जो है कि इसका बहुत सारे लोग business इसका कर रहे हैं, ठीक ना। इसका business कैसे कर रहे हैं, बस तंबाकू ला करके और पैकेटों में पैक करके मार्केट में सेल कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं बट सेल नहीं हो रहा है। तो कैसे आपको सेल करना है कि जिससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट सेल हो और आपका जो है कि एक नाम बने और आपका जो है कि प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा मात्रा में हर एक दुकान पर पहुंचे, हर एक चौराहे पर पहुंचे, आपका ही प्रोडक्ट बिके। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स आपको। देखिए फ्रेंड्स आपको करना क्या है कि 100 रुपया प्रति के जी के हिसाब से एक नॉर्मल सा टोबैको यानी सुरती आपको खरीदना है, तंबाकू आपको खरीदना है। अब इसमें कुछ आपको मॉडिफाई यानी कुछ कलाकारी आपको खुद से करना पड़ेगा, ठीक ना। तो इसके लिए आपको मैं बता रहा हूं क्या करना पड़ेगा आपको। फ्रेंड्स आप यकीन मानिए इस ट्रिक को अगर आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। देखिए फ्रेंड्स 100 रुपये प्रति केजी के हिसाब से आपको तंबाकू खरीद करके लाना है। खरीदने के बाद आपको इसे मशीन से कटवा लेना है। कटवाने का कुछ अलग से प्राइस देना पड़ता है। जैसे मान लीजिए अगर 5 किलो कटवाते हैं तो यहाँ पर 10 से 15 रुपये आपको देना पड़ जाएगा, ठीक ना। 15-20 मतलब कुछ चार्ज होता है, उतना रुपये आपको दे देना होगा, ठीक ना। जैसे 5 किलो आप खरीदते हो तो 520 रुपया 30 रुपये में आपको कटा कटाया हुआ प्रोडक्ट मिल जाएगा, ठीक ना। सुरती तंबाकू जो कि बहुत से लोग गांव हो शहर हो मतलब बहुत ज़्यादा लोग गुटखा के रूप में इसे यूज करते हैं, ठीक ना। तो आपको करना क्या है कि यही नॉर्मल वाला सुरती खरीदना। अब आप, आप लोग ये मत सोचिएगा कि गांव में अच्छा अच्छा तो बिक नहीं रहा है तो नॉर्मल वाला सुरती कहाँ से बिकेगा। देखिए फ्रेंड्स आपको करना क्या है कि 5 किलो खरीद करके लाना, पहले 5 किलो से ही स्टार्ट करिए। उसके बाद आपको चूना लेना है। चूना पता है ना फ्रेंड्स, जो सुरती में मिला करके यूज किया जाता है या तंबाकू में मिला मिलाया जाता है, जो आपको चूना लेना है। चूना को करना क्या है कि पानी में घोल देना है, ठीक ना। पानी में घोल देना मतलब हल्का एकदम पानी में घोल देना। घोलने के बाद आपको एक पॉलीथीन ले लेना है, इस तरह की एक पॉलीथीन लेना है। पॉलीथीन लेने के बाद आपको उसमें जो है कि पानी को फिल कर देना है, यानी भर लेना है, ठीक ना। जैसे मान लीजिए इसमें आपने पानी को फिल कर दिया, उसके बाद इस तरह से पकड़ लेना है। उसके बाद आपको एक बहुत बारीक कोई सुई हो या फिर कुछ भी हो, उससे आपको एक छेद कर देना है, ठीक ना। छेद करने के बाद उसको दबा करके पूरा सुरती को भिगो देना है, ठीक ना।
एक बार आपको पूरा अच्छा से भिगो देना। भिगोने के बाद आपको उसे सुखा देना, धूप में नहीं सुखाना, ठीक ना। जहाँ पर हवा चलता हो, धूप ना हो, वहाँ पर आपको सुखा देना है। सुखाने के बाद हल्का ही सुखाना है जिससे ये ना पता चले कि ये भिगोया गया है, ठीक ना। आपको सुखाने के बाद आपको पैकेटों में पैक कर देना है। कितना पैक करना है देखिए फ्रेंड, ये वाला आप जो है कि वेटिंग मशीन ले सकते हो जो कि मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाएगा। मार्केट में नहीं इस समय मिल रहा है, ठीक ना। आप online परचेज कर सकते हो, मात्र तीन सौ रुपये में आपको मिल जाएगा, ठीक ना। तीन सौ रुपये में मिल जाएगा और आप इसे वेट कर सकते हो। एक बार दो बार वेट करिए, उसके बाद जो है कि आप अपने अंदाज से ही फिल कर सकते हो। और आपको पॉलीथीन ले लेना है। पॉलीथीन ले लेने के बाद आपको इसमें दस ग्राम भरना, ठीक ना। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक ना। आपको 10 ग्राम इसमें फिल कर देना है। चूँकि इसका बटन ख़राब हो गया है तो यहाँ से जो कि स्टार्ट करना पड़ता है, थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से मैं आपको वेट करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए 10 ग्राम है, यहाँ पर साइड में देख लीजिए, 10 ग्राम इधर है, 10 ग्राम ये भी है, मतलब 10 ग्राम के हिसाब से आपको भरना है। 10 ग्राम से 11 ग्राम हो जाए, ठीक ना, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक ना। आपको 10 से 11 ग्राम प्रति पैकेट में फिल करना है। फिल करने के बाद आपको करना क्या है कि मार्केट में ले जाकर के इसे सेल करना है, ठीक ना। अब देखिए फ्रेंड्स एक किलो में 10 ग्राम फिल कर रहे हो तो आपका बहुत इजीली 100 पैकेट तैयार होगा, ठीक ना। जब 100 पैकेट तैयार होगा तो 100 पैकेट का प्राइस आपको पता है होलसेल कितने में रुपए में सेल करना है, मात्र तीन रुपये में सेल करना है। सब लोग सेल कर रहे हैं तीन रुपये में, बट आपको भी यही तीन रुपये में सेल करना है, ठीक ना। बहुत से लोग होते हैं तीन रुपये पचास पैसे में सेल करते हैं, बट उनका तंबाकू अच्छा नहीं होता है। आप जो है कि जो मैंने ट्रिक बताया, अगर इस तरह से सुरती को भिगो करके मार्केट में बेचोगे ना तो उस सुरती जो है बहुत तेज हो जाएगी, मतलब लोगों को अच्छा लगेगा देखने में, ये लगेगा जब यूज करेंगे यानी खाएंगे ना तो उन्हें लगेगा कि ये बहुत बेस्ट क्वालिटी का सुरती है। चूना पड़ने से ही वे जो है कि उसका स्वाद बदल जाता है और लोग उसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आपको करना क्या है कि यही ट्रिक अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद जो है कि आपको मार्केट में पहले पूरा किसी भी तरह से आप किसी होलसेलर को दीजिए, एक बार सौ सौ पैकेट करके आप किसी भी होलसेलर को, आप पांच होलसेलर को अगर आप अपने चौराहे पर देते हो ना, पांच दुकानदार को, तो वहाँ से जो है कि आपका पूरा प्रोडक्ट हर एक गांव में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। क्योंकि गांव के जितने भी दुकानदार होते हैं ना, सब लोग बड़े से बड़े होलसेलर के दुकान पर ही आते हैं, वहीं से प्रोडक्ट खरीद करके ले जाकर के मार्केट में बेचते हैं या फिर अपनी दुकान पर बेचते हैं, ठीक ना। तो आपको करना क्या है कि होलसेलरों की दुकानों पर आपको डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। जैसे ही वहाँ पर प्रोडक्ट लोग खरीदेंगे, खरीदने के बाद आप यकीन मानिए फ्रेंड्स इतना डिमांड होगा आपका ना कि आपका प्रोडक्ट बहुत तेज़ी से हर एक चौराहे पर बिकना स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर मान लीजिए आप धीरे धीरे करके एक दिन में अगर 10 किलो प्रोडक्ट बेच देते हो तो 10 किलो प्रोडक्ट बेचने पर, 1 किलो बेचने पर 200 रुपये का यहाँ पर मार्जिन हो रहा है, तो यहाँ पर 10 किलो बेचने पर बहुत ही इजीली एक दिन में 2000 रुपये का बेनिफिट हो जा रहा है, ठीक ना।
अगर एक दिन में दो हज़ार का हो रहा है तो महीने का जोड़ लीजिए सीधा सा साठ हज़ार रुपये हो रहा है। दस हज़ार रुपये खर्चा वगैरह निकाल लीजिए, पचास हज़ार रुपये बहुत ईजिली आपका यहाँ पर सेफ सेफ बच जा रहा है, ठीक ना। तो फ्रेंड्स आप यकीन मानिए अगर आप इस business को करते हो तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आप इसमें महीने के पचासनों हज़ार रुपये कमा सकते हो। बहुत से लोग हैं जो कि इस business को करके पचास नहीं तो तीस चालीस हज़ार रुपये कमा ही रहे हैं, बट आपको देखने में ये नहीं लगता होगा कि ये लोग सुरती बेच करके इतना पैसा कमाते हैं, बट यहाँ पर जितने भी लोग हैं अच्छा खासा पैसे कमाते हैं और अपना बहुत ही ईजिली खर्चा निकाल करके इससे घर का भी खर्चा अच्छा खासा चलता रहता है। अगर आप लोग बेरोजगार बैठे हो तो आप लोग ये business कर सकते हो, ठीक ना। बहुत अच्छा business है और इसमें मार्जिन भी अच्छा खासा मिल जाता है। बहुत सारे लोग इस business को करते हैं, ठीक ना। तो आज के इस वीडियो में इतना है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नेक्स्ट और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।